जो biotechnology है, ठीक है, चलिए बिल्कुल अच्छे से मैं उम्मीद कर रहा हूं कि जो भी लोग जुड़े हैं अपने पिछले लेक्चर में जो भी टॉपिक हुआ था वो कवर्ड हो गया है आप लोगों का। biotechnology क्या है उसका एक बेसिक नॉलेज है। अब यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं biotechnology को प्लांट में, यानी कि जेनेटिक इंजीनियरिंग किस तरह से प्लांट में काम आया है, यूज हुआ है, ठीक है। और क्यों जेनेटिक इंजीनियरिंग काम आएगा? ताकि प्लांट को आप मॉडिफाई कर सको, प्लांट को कुछ ऐसे क्वालिटीज, कैरेक्टरिस्टिक्स दे सको जो ओरिजिनली नेचुरल वे में उसमें प्रेजेंट नहीं था। ये सारे पॉइंट्स हम लोगों ने डील कर लिए हैं हमारे पिछले लेक्चर्स में। अब आज जो है हम उन सबको अप्लाई करने वाले हैं अलग-अलग तरीके से कि वो कॉन्सेप्ट को समझने वाले हैं। चलिए समझते हैं। यहाँ पे सबसे पहले जो हम लोग बात करेंगे किसके बारे में, plant, genetic modification in plant. और जेनेटिक मॉडिफिकेशन जो प्लांट में उसमें BTcotton के कॉन्सेप्ट पे हम लोग बात करेंगे, ठीक है। BTcotton क्या है इस चीज को समझना इंपॉर्टेंट हमारे लिए। BTcotton जो है हम एक क्या बना रहे हैं, इंसेक्टिसाइडल, इंसेक्टिसाइडल प्लांट। अब इंसेक्टिसाइडल प्लांट से कहीं ना कहीं एक बात तो आप समझ पा रहे हो कि ऐसा प्लांट जो कि इंसेक्ट के अगेंस्ट होगा, इंसेक्ट को मार देगा या उस पे पेस्ट जो है फंक्शन नहीं कर पाएंगे, पेस्ट जो है उस पे वर्क नहीं कर पाएंगे, ठीक है। चलिए चलिए अब यहाँ पे हम लोग बात करेंगे bacillus thuringiensis के बारे में। एक वैरायटी है, ठीक है, बैसिलस, ये क्या है, बैक्टीरिया है, bacillus thuringiensis. मैं उम्मीद करूंगा कि आप लोग नोट डाउन करते चलें। ये जो bacillus thuringiensis है ये प्रोड्यूस करते हैं प्रोटॉक्सिन। अब एक बात को समझो कि कोई भी किसी चीज को कैसे प्रोड्यूस कर सकता है अगर उसके जीन उसमें प्रेजेंट हो। अगर उसके जीन उसमें प्रेजेंट हो, इसका मतलब इस प्रोटॉक्सिन को बनाने वाले जीन इस bacillus thuringiensis में प्रेजेंट होंगे। और जो जीन इस प्रोटॉक्सिन को बनाते हैं उस जीन का नाम है Cry gene. रोने वाला नहीं है, C capital R Y gene, ठीक है। अब एक बात बताता हूं आपको, एक टॉक्सिन होता है, एक प्रोटॉक्सिन होता है, ठीक है। टॉक्सिन है और प्रोटॉक्सिन है। प्रोटॉक्सिन ऐसा टॉक्सिन है जो एक्टिव फॉर्म में नहीं है, तो उस टॉक्सिन का दूसरा नाम क्या है, cry protein, C R Y, cry protein.
ठीक है, और ये प्रोटीन अगर इंसेक्ट के अंदर चले जाते हैं, कहाँ चले जाते हैं? इंसेक्ट के अंदर। तो इंसेक्ट का जो गट होता है, क्या होता है? गट होता है, वहां पे पीएच जो होता है अल्कलाइन होता है। गट पीएच कैसा होता है? अल्कलाइन होता है, ठीक है। अब जैसे ही उस गट के पीएच में चला गया, अल्कलाइन पीएच में चला गया, ये जो क्राई प्रोटीन था, जो प्रोटॉक्सिन था, अब वो एक्टिवेट होके टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाता है। किसमें कन्वर्ट होता है भाई? एक्टिव, एक्टिव क्राई प्रोटीन यानी कि टॉक्सिन में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब ये क्या करता है? मिड गट से जाके अटैच हो जाता है, attach to midgut, midgut से अटैच हो गया। मिडगट से अटैच होने के बाद क्या करेगा? उसे परफोरेट कर देगा। ये सब किसके साथ हो रहा है? इंसेक्ट के साथ हो रहा है। किसके साथ हो रहा है? इंसेक्ट से साथ हो रहा है, ठीक है। आ, किसके माइक से आवाज आ रही है भाई? हम्म, ठीक है। तो इंसेक्ट के मिडगट से वो अटैच हो गया और इंसेक्ट का मिडगट को क्या कर देगा? परफोरेट कर देगा, परफोरेशन हो जाएगा। अब किसी के गट को आप परफोरेट कर दो, अब गट सोच रहे होगे आपकी गट क्या चीज है भाई, जो उसका एलिमेंट्री कनाल है उसी को क्या कहेंगे? गट कहेंगे। तो उसे परफोरेट कर देगा तो क्या इंसेक्ट का डेथ हो जाएगा? यस, इंसेक्ट का डेथ हो जाएगा, इंसेक्ट विल डाई, इंसेक्ट मर जाएंगे, ठीक है। पर आप सोच रहे होगे कि भाई यहाँ पे सब कुछ ठीक है, एक बैक्टीरिया है, दूसरा आपका इंसेक्ट है, डेथ इंसेक्ट का हो रहा है, मार बैक्टीरिया रहा है, तो इसमें प्लांट क्या कर रहे हैं? बस कुछ नहीं, प्लांट में क्या किया जाएगा, इसके जीन को, इसके जीन का नाम क्या है, Cry gene को निकाल के प्लांट में डाल दो, बस। अब जो काम बैक्टीरिया कर रहा था अब वहां पे प्लांट करने लगेगा, यानी प्लांट के अंदर ये काम होने लगेगा। और वो कौन सा प्लांट है? आपका कॉटन। कॉटन देखा गया ये बर्बाद हो रहे हैं, कॉटन क्या हो रहे हैं? बर्बाद हो रहे हैं। ये first genetic genetically modified crops था इंट्रोड्यूस्ड, जीएमओ मतलब genetically modified organism introduced in India. अरे अपने हिसाब से स्क्रीन पे खेलो मत भाई, क्या दिक्कत है तुम्हें, ठीक है। हम्म, अब कर दिया, इसको हटाने आ नहीं रहा है भाई, हटा लो।
शिवम, तो जीएमओ समझ गए, क्लियर है यहाँ तक चीजें, कोई तकलीफ है क्या यहाँ तक? चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे अब एनसीईआरटी की तरफ समझते हैं कि इसने क्या कहा, एनसीईआरटी क्या कहना चाह रही है। ठीक, अब ध्यान से समझो। आपने क्या किया, बैक्टीरिया bacillus thuringiensis का जो जीन है उसको निकाल, हाँ
सर सर हाँ मेरे को एक डाउट है वो पूछना था कि जब ये, ये वाला क्राई प्रोटीन हम लोग इसमें सॉरी Cry gene हम लोग वो प्लांट में डाल देंगे कॉटन वाले तो फिर जब वो इंसेक्ट्स वहां पे उसको खाने जाएंगे तो वो मर जाएंगे क्या?
हम्म, ऑब्वियसली इंसेक्ट मरेंगे, लेकिन कैसे मरेंगे इस चीज को थोड़ा समझना होगा, ध्यान देना।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
अब वो इंसेक्ट कैसे मरते हैं इस चीज को भी अब हमें ही समझना पड़ेगा, कैसे होगा वो चीज देखना होगा। तो उस चीज को मैं आप समझा रहा हूँ। ये जो bacillus thuringiensis था, इससे हमने जीन निकाल लिया, ये जीन निकाल लिया। अब इस जीन को कहाँ ट्रांसफर किया जाएगा, ये कौन सा जीन है आपका, डिजायर्ड जीन है। डिजायर्ड जीन कह सकते हो या इसे आप क्या कह सकते हो, पैसेंजर डीएनए, पीडीएनए लिख सकते हैं, आया ना। या फिर क्या कह सकते हो, फॉरेन डीएनए। इसे किसमें ट्रांसफर करोगे आप, बताओ, इसे किसमें ट्रांसफर करोगे, इस जीन को किसमें ट्रांसफर करोगे ताकि आप इसे पहुंचा दो प्लांट के अंदर, वेक्टर में।
वेक्टर में।
वेरी गुड, वेक्टर में हम लोग ट्रांसफर कर देंगे। और वेक्टर कौन सा है, प्लांट के लिए कौन सा वेक्टर यूज करते हैं, टीआई प्लाज्मिड।
T I T I
T I plasmid.
बहुत अच्छा, very good, TI plasmid use करेंगे।
vector
टीआई प्लाज्मिड मिलता कहाँ है, कल के लेक्चर में डिस्कस किया हमने, कहाँ मिलता है, उस बैक्टीरिया में है।
Agrobacterium tumefaciens.
हाँ वेरी गुड, एग्रोबैक्टीरियम टमीफेसिन से निकालते हैं टीआई प्लाज्मिड, उसमें इस जीन को ट्रांसफर किया जाएगा। कौन से जीन को ट्रांसफर किया जाएगा, Cry gene को ट्रांसफर किया जाएगा। और क्या बनेगा उससे, इससे आपका रिकॉम्बिनेंट डीएनए तैयार हो जाएगा। क्या आप देख पा रहे हो ये क्या है, रिकॉम्बिनेंट डीएनए तैयार किया जाएगा। अब इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को कहां डाला जाएगा, होस्ट में डाला जाएगा, अलग-अलग मैकेनिज्म से, चाहे जीन गन लगा दो, बायोलिस्टिक लगा दो, मोस्टली प्लांट में वही यूज करते हैं। अब हम लोग इस होस्ट के अंदर क्या पहुंचा दिए, इस रिकॉम्बिनेंट डीएनए को पहुंचा दिए। और जो होस्ट रिकॉम्बिनेंट डीएनए को रिसीव करता है वो होस्ट ट्रांसफॉर्म हो जाता है और उसे आप ट्रांसफॉर्मेंट कहते हो।
और
ये किसी का डाउट था वो सॉल्व हुआ?
हाँ।
हाँ सर।
चलो अच्छी बात, वेरी गुड। तो अब ये आपका ट्रांसफॉर्मेंट हो गया। ये ट्रांसफॉर्मेंट कौन है? कॉटन है। अब ये कॉटन किसमें कन्वर्ट हो गया है? BTcotton में कन्वर्ट हो गया है, क्योंकि इसमें ये प्लाज्मिड आ चुका है। क्या लेके आया है? इस जीन को लेके आया है। कौन से जीन? Cry gene. यानी कि अब इसमें वो जीन है जिससे आपका क्राई प्रोटीन बनने लगेगा। Am I very clear till here?
Yes sir.
बहुत अच्छे। चलिए अब थोड़ा एनसीईआरटी पे नजर डाला जाए कि एनसीईआरटी क्या बोल रही है। BTcotton, some strains of, ध्यान दो, some strains of bacillus thuringiensis produce proteins that kill certain insect. Kill, ध्यान दो, किल वर्ड यूज किया गया है एनसीईआरटी में, इसका मतलब इंसेक्टिसाइडल है, ठीक है, स्टैटिक नहीं है। स्टैटिक में बहुत बार ऑप्शन में क्या होता है, स्टैटिक में किसी चीज को आप रोकते हो, यहाँ किल कर रहा है इसीलिए ये साइडल है। सर्टेन इंसेक्ट सच एज, यहाँ पे तीन कैटेगरी है, लेपिडोप्टेरन, कोलियोप्टेरन एंड डिप्टेरन, और इसके एग्जाम्पल्स को आपको याद रखना है। टोबैको बर्ड वॉर्म, आर्मी वॉर्म, फिर कोलियोप्टेरन में बीटल्स, डिप्टेरन में फ्लाइज एंड मॉस्किटो, ठीक है। ये जो ऑर्गेनिज्म होंगे, अगर वो BTcotton के पार्ट्स को, लीफ को या किसी भी पार्ट को कंज्यूम करते हैं तो ये अफेक्ट हो जाएँगे। एम आई क्लियर? क्योंकि इनका जो प्रोटीन होता है, जो bacillus thuringiensis से प्रोड्यूस होता है, वो इन सबको मार सकता है, ठीक। Bacillus thuringiensis forms protein crystal during particular phase of their growth, ठीक। These crystal contain a toxic insecticidal protein, बहुत important word, insecticidal protein. Why does this toxin not kill one, kill the bacillus? ये बैसिलस को खुद क्यों नहीं मार देता है? क्योंकि मैंने आपको बताया था कि बैक्टीरिया जो इसको प्रोड्यूस कर रहा है वो प्रोटॉक्सिन के फॉर्म में प्रोड्यूस कर रहा है कि वो मार नहीं सकता है, किल नहीं कर सकता है जब तक वो एक्टिवेट नहीं होगा। और वो एक्टिवेट कब होगा? जब वो किसके बॉडी में जाएगा? जब वो चला जाएगा इंसेक्ट के गट में और उसे यस अल्कलाइन पीएच
इंसेक्ट के बॉडी में।
Alkali pH.
मिलेगा। वेरी गुड। बिल्कुल देखो कैसा होता है ना, जब आप स्टडी करते हो ना, मन में पढ़ने के बाद ना चीजों को बार-बार सोचा करो। आप ना बुक के साथ बैठने के बाद जो है ना, थोड़ी देर पढ़ाई खत्म हो गई, आधा घंटा, दस मिनट, पंद्रह मिनट, आपने जो भी पढ़ा है ना उन चीज, उन चीजों को सोचोगे ना, एक बार सारे नाम्स को आप रिवाइज करोगे तो क्या होगा, आप उन चीजों को याद रख लोगे, ठीक है, उस, आप उन चीजों को याद रख लोगे। सर वो टॉक्सिक बैक्टीरिया को क्यों नहीं किल करता, ये राज पूछ रहे हैं। आपका डाउट मेरे हिसाब से सॉल्व हो गया होगा।
है ना राज? ठीक है, चलिए, तो इस तरह से आपको सोचना है और अपने डाउट को जो है ना माइक ऑन करके बोल दिया करो, मैं बार-बार चैट को चेक नहीं कर रहा, ठीक है। जूम क्लास इसलिए रखा गया है ताकि आप अपने डाउट को डायरेक्ट बोल सको, इंटरेक्ट कर सको मुझसे, ठीक है। वरना यूट्यूब में क्या ही खराबी थी, वहां पे भी डेमो रख सकते थे, ठीक। क्लियर है यहाँ तक चीजें? किसी को कुछ डाउट है? Okay fine, चलो अब आगे बढ़ते हैं।
No sir.
The activated toxin binds to the surface of midgut epithelial cell.
No sir.
Midgut epithelial cell से जाके बाइंड कर जाएगा, ठीक है। ध्यान दो, मिडगट दो इंपॉर्टेंट कीवर्ड आए हैं आपके एनसीईआरटी के, एक तो मिडगट आया है, दूसरा एपिथेलियल सेल आया है। ये दोनों इंपॉर्टेंट वर्ड है, वो आपको ध्यान में रखना है। क्रिएट करते हैं pores that cause cell swelling and lysis. कौन से सेल का स्वेलिंग होगा? आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो स्वेलिंग हो रहा है कौन से सेल में हो रहा है? उस इंसेक्ट के कॉलमनर सेल, एपिथेलियल सेल, कौन से सेल के बारे में बात हो रही है?
Insect.
ऑब्वियसली जो एपिथेलियल सेल में वो एंटर हुआ है, एपिथेलियल सेल कहाँ का? गट का। और गट किसका है? इंसेक्ट का है। सारे कॉन्सेप्ट को बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर दिमाग में बिठाना है। क्वेश्चन कैसे भी नचाए घुमाए आप उसको सही लगाओगे। Swelling and lysis eventually causing death of insect. ठीक, अब मैं आपको बता देता हूं आप इसमें क्या भूलोगे अगर गलत करोगे। कॉन्सेप्ट तो आपने समझ लिया, रिवाइज करोगे।
सर लाइसिस मतलब?
लाइसिस मतलब बर्बाद कर देना, तोड़ देना, फाड़ देना उसको, ठीक है।
<laughs>
लाइसिस किसी भी चीज का क्या होता है? बर्बाद कर देना, तोड़ देना। आपने फोटोलाइसिस सुना होगा, फोटोलाइसिस में क्या होता है सुना है कभी वर्ड फोटोलाइसिस? अभी मैं जिससे पूछ, हाँ, रुक जाओ, मुझे पूछने दो, जिससे पूछ रहा हूँ वही जवाब देना।
Electrolysis.
राज बताओ फोटोलाइसिस क्या होता है? सो गए। फोटोलाइसिस जो प्रोसेस है वो क्या होता है? नहीं पता है तो वो भी डायरेक्ट बोल दो कि सर पता नहीं है फोटोलाइसिस क्या होता है। चलो जिसको पता है वो जवाब दे दो। वारोही, फोटोलाइसिस क्या होता है?
सर ये अ, इसमें होता है मतलब सनलाइट की वजह से जब अ, कोई मॉलिक्यूल मतलब सेपरेट होता है तो उसको बोलते हैं शायद से।
वेरी गुड। जब लाइट के प्रेजेंस में किसी चीज का लाइसिस हो जाए, टूट जाए, उसे फोटोलाइसिस कहते हैं। और ये कब होता है? फोटोसिंथेसिस के टाइम पे। जब मैंने लेक्चर लिया था तब भी मैंने बताया था, ठीक है, जिसमें वाटर जो है आपका H प्लस और ऑक्सीजन में टूटता है, है ना। चलिए, तो उसी तरह यहाँ पे सेल को तोड़ा गया, सेल का लाइसिस हुआ है। Specific BT toxin genes were isolated from Bacillus thuringiensis and incorporated into the several crop plants such as cotton. The choice of gene depends upon the crop. जो choice gene का होता है वो किस पे depend करता है? Crop पे and targeted pest. ये किसके बारे में बात हो रही है? ये इन जनरल बात कर रहे हैं और इस चीज को थोड़ा ध्यान से समझना, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है। The choice of gene depends upon the crop, कि कौन सा क्रॉप है जिसमें जीन को हमें डालना है। यानी कि आप कैसे डिसाइड करो, आपको जो टॉक्सिन प्रोड्यूस करना है उसका जीन आपको क्रॉप में डालना है, और क्रॉप में कौन सा टॉक्सिन प्रोड्यूस हो वो कैसे पता चलेगा? जिस पेस्ट को मारना है, तो आपका अगर टारगेट पेस्ट आपको पता है तो उस टारगेट पेस्ट के अगेंस्ट जो टॉक्सिन होता है उसका जीन आपको क्रॉप में डालना है, ठीक है। As most BT toxin are insect group specific. जो बीटी टॉक्सिन होते हैं वो इंसेक्ट ग्रुप स्पेसिफिक होते हैं। कई तरह के टॉक्सिन प्रोड्यूस होते हैं। आपने अभी देखा bacillus thuringiensis के जो अलग-अलग स्ट्रेन्स हैं उनमें कुछ ही स्ट्रेन्स, सारे स्ट्रेन्स नहीं, कुछ ही स्ट्रेन्स ये चीज प्रोड्यूस कर सकते हैं टॉक्सिन, और उसमें भी अलग-अलग वेराइटी है टॉक्सिन की। अब ध्यान दो कौन-कौन से अलग-अलग जीन है। Toxin is coded by gene named Cry, C R Y. There are number of them. For example, protein encoded by gene Cry1AC, Cry2AB control the cotton bollworm, bollworm. अब ध्यान दो, जिस इलाके में आपका पेस्ट ये है तो वहां पे आपको कॉटन में कौन सा जीन ट्रांसफर करना पड़ेगा? Cry1AC, Cry2AB. जहां पे आपका पेस्ट जो है कॉर्न बोरर है तो वहां पे जो जीन आप यूज करोगे वो क्राई वन ए बी होगा आपका डिजायर्ड जीन। इस कॉन्सेप्ट को दिमाग में बिठाए क्या?
कहीं कोई दर्द है क्या इसमें? समझने में कोई तकलीफ हुई?
No sir.
हाँ देखो, सुनने में अभी बहुत मजा आ रहा है, सुनने में बहुत मजा आ रहा है, लेकिन जो पॉइंट मैं अंडरलाइन करवा रहा हूं एनसीईआरटी में, जो नोट्स मैंने लिखवाए आपको समझने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है और उसे आपको याद रखना पड़ेगा।
हाँ सर।
रिवाइज करोगे, लर्न करोगे, तब जाके आप याद रख पाओगे, अदरवाइज याद नहीं रहेगा। और आपके सामने जो पिक्चर दिख रहा है वो कोई मोर का पंख नहीं है, ठीक है, वो क्या है? कॉटन बॉल है जो डिस्ट्रॉय हुआ है। पहला destroyed by bollworm, sorry not bollworm, bollworms, और दूसरा फुल्ली मैच्योर कॉटन बॉल। आप देखो कॉटन बॉल्स जो डिस्ट्रॉय हो गए वो किस तरह के दिखते हैं, वो आपको ध्यान में रखना है। अब इसका मतलब आपको क्वेश्चन कैसे पूछा जाएगा NEET का, ये पिक्चर दे दिया जाएगा और आपको कहा जाएगा कि इस डिजीज से बचने के लिए, इस डिजीज से बचने के लिए आपको कौन सा जीन कॉटन में ट्रांसफर करना है। तो आंसर होगा cry one A C and cry two A B, क्योंकि ये किससे डैमेज हुआ है? कॉटन बॉल वॉर्म से डैमेज हुआ है। ये ऐसे क्वेश्चन पूछा जाता है आपको। देखो सीधा डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आया, हल्का हल्का चीजों को रिलेट किया गया पिक्चर से, कॉन्सेप्ट को पिक्चर से क्या बताया गया, क्या चीज रिलेट किया गया, आपको पैथोजन का नाम पता चला और उस पैथोजन के अगेंस्ट कौन सा जीन वर्क करेगा वो पता चल गया और आपका आंसर आ गया। बस यही तो है, यही तो आप खेलते हो इसके साथ, क्वेश्चन के साथ NEET में। क्लियर है चीजें, कोई तकलीफ तो नहीं है यहां तक?
Yes sir.
चलिए
No sir.
अब हम लोग बात करेंगे एक कॉन्सेप्ट के बारे में जिसका नाम है RNA inerferance. क्या नाम है कॉन्सेप्ट का? RNA inerferance. अब इस चीज को थोड़ा समझते हैं हम लोग, ठीक है। RNA inerferance ये बढ़िया कॉन्सेप्ट है। RNA inerferance, ठीक है। ये जो RNA inerferance है ये क्या होता है, इस चीज को समझते हैं, या इसका एक और वर्ड है इसके लिए जिसका नाम है जीन साइलेंसिंग। जीन को साइलेंस कर देते हो आप, जीन साइलेंसिंग, ठीक। इसमें क्या करते हो, ध्यान देना, होता क्या है आप लोग को पता होगा सेंट्रल डॉगमा, जिसमें डीएनए से क्या बनता है, बताने का कष्ट करें।
RNA.
Very good, RNA, RNA से यस किसी तरह का आरएनए बन सकता है, ठीक है।
mRNA.
ट्रांसक्रिप्शन से आरएनए बना, ट्रांसक्रिप्शन
Transcription.
अब आरएनए से हमें प्रोटीन बनाना है तो प्रोसेस क्या होगा?
Translation.
Very good, translation,
Translation.
Translation.
क्या बात है। चलिए, अगर आप आरएनए को, ये आरएनए सिंगल स्ट्रैंड का होता है या डबल स्ट्रैंड का होता है, बताइएगा जरा।
Single.
Single.
Very good, single stranded रहता है, ये सिंगल स्ट्रैंडेड होता है। सिंगल स्ट्रैंडेड होने का मतलब भी है, हम लोगों ने एनसीईआरटी में पढ़ा रहा है कि सिंगल स्ट्रैंड ही होना चाहिए, वरना ये साइलेंस हो जाएगा, ये रुक जाएगा, ये वर्क नहीं कर पाएगा अगर ये डबल स्ट्रैंडेड हो जाएगा, क्योंकि सिंगल स्ट्रैंड को ही हमारा टीआरएनए और राइबोसोम्स वगैरह जो रहते हैं वो रीड कर पाएँगे और उससे ट्रांसलेट कर पाएँगे। अगर इस सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए को आप डबल स्ट्रैंड में कन्वर्ट कर दोगे तो क्या ये वर्क करेगा? नहीं, ये वर्क नहीं करेगा। ठीक है, तो दो साइंटिस्ट थे जो आपको NEET में नहीं पूछा जाएगा, चांस बहुत कम है। क्या नाम था? Andrew, Andrew Fire and Craig Mello, Craig Mello. ठीक है, क्या है? Andrew Fire and Craig Mello, इन्होंने ये मैकेनिज्म डीएनए, ये आरएनए को जो साइलेंस कर दिया, RNA inerferance कर दिया, ये सबसे पहले एक राउंड वॉर्म में परफॉर्म किया, और राउंड वॉर्म का नाम है सिनोर हैबिडाइटिस, सिनोर हैबिडाइटिस एलिगेंस। ये भी आपको उतना रटने की जरूरत नहीं है, इसको आप शॉर्ट में सी एलिगेंस याद रख सकते हो, गलती से कहीं पूछ दे तो आपको ध्यान में रखना रहना चाहिए। ये क्या है? राउंड वॉर्म है। ये पार्ट जो मैंने बताया ये बस फ्री का ज्ञान था जो बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, ठीक है। बस नाम ध्यान में पढ़ लो कि हाँ भाई पढ़ा है कभी, Andrew Fire, Craig Mello, Caenorhabditis elegans पे ये सबसे पहले इस चीज को डिस्कवर किया गया, इस प्रोसेस को डिस्कवर किया गया कि इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन सबसे पहले जेनेटिक इंजीनियरिंग के केस में ये सबसे पहले अप्लाई किया गया टोबैको के प्लांट में। ये किस पे अप्लाई किया गया? टोबैको के प्लांट में, ध्यान देना है। But in case of genetic engineering, genetic engineering It was first use, क्या इट किसके लिए आया? RNA interference. It was first used on tobacco. आई बात समझ में? अब टोबैको का हुआ क्या कि टोबैको की यील्ड कम हो गई थी एक पैथोजन के कारण, ध्यान देना। टोबैको का क्या हुआ था, टोबैको का, टोबैको तो पता ही होगा क्या होता है, अलग-अलग फॉर्म में मिलते हैं, कोई फूकता है कोई ठूसता है, ठीक है, और करता है ये कैंसर। लेकिन हाँ डिपेंडेंसी है, बहुत बड़ा मार्केट है, तो ये अगर यील्ड कम हो जाएगी तो बिजनेसमैन को प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे इसमें कौन सा पैथोजन इसके यील्ड को कम कर रहा था? पैथोजन का नाम है, पैथोजन क्या है? meliodigyne, meliodigyne incognita, incognita. ये क्या करता है? डाइकॉट के रूट को अफेक्ट कर देते हैं, डाइकॉट रूट को अफेक्ट कर देता है, ठीक है। अब इससे बचा कैसे जाए, तो यहाँ पे meliodigyne incognita के आरएनए को साइलेंस कर दिया जाएगा। क्या कर दिया जाएगा? साइलेंस कर दिया जाएगा। अब ध्यान से समझो कैसे करेंगे साइलेंस। आपने क्या किया, आपके पास ये जो रूट हेयर है, रूट है, ठीक है, यहाँ पे इस जो टोबैको प्लांट है, जाने दो इस चीज को, सीधी बात करते हैं टोबैको के प्लांट की, ठीक है, टोबैको के प्लांट की बात कर रहे हैं। टोबैको के प्लांट के सेल में आपने क्या किया है, जो आरएनए प्रोड्यूस कर रहा था meliodigyne incognita, उसका डीएनए बना के आपने रूट के न्यूक्लियस में डाल दिया, न्यूक्लियस में इनकॉर्पोरेट कर दिया। ये है इसका क्रोमोसोम, ठीक है, ठीक। और आपने भेज दिया है यहाँ पे अपने काम का डीएनए। कौन सा डीएनए है ये? आपके काम का डीएनए। एक सेकंड, जस्ट अ मिनट, फोन आ रहे थे। चलो, ये आपने किसका डाला है डीएनए? वॉर्म का डीएनए है। जो वॉर्म अफेक्ट कर रहा था, कौन सा वॉर्म है? इनकॉग्निटा, meliodigyne incognita. ये वॉर्म का डीएनए जो है आपने इस टोबैको के सेल में डाल दिया, ठीक है, टोबैको के सेल में डाल दिया। अब इस डीएनए से क्या बनेगा? आरएनए बनेगा क्या? अब इस डीएनए से बनेगा आरएनए, ठीक है। और यहाँ पे जो एक आरएनए बनेगा ना, वो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनेगा। इससे आरएनए वैसे जो आपका ट्रांसक्रिप्शन होता है वो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए बनता है, लेकिन ये जो जीन है इससे डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बनेगा। वो एक कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म है, ठीक है। क्या बन रहा है? डबल स्ट्रैंडेड आरएनए, ठीक। ये क्या है भाई आपका? डीएस आरएनए, ठीक। अब इस डीएस आरएनए में दोनों स्ट्रैंड है, सेंस स्ट्रैंड भी है, सेंस स्ट्रैंड भी है और एंटी सेंस स्ट्रैंड भी है, एंटी सेंस स्ट्रैंड भी है, डबल स्ट्रैंडेड है, ठीक है। अब इस सेल में एक प्रोटीन रहता है, एक एंजाइम रहता है जिसका नाम है डाइसर। क्या नाम है? डाइसर। इस ये क्या है? राइबोन्यूक्लिएज है, राइबोन्यूक्लिएज है। ये क्या करेगा? इसको कट कर देगा। क्या करेगा? कट कर देगा और इसको छोटे छोटे एस आई आर एन ए बना देगा, ठीक है। इसको क्या करेगा? छोटे छोटे कट करके एस आई आर एन ए बना देगा। इसको क्या बोलते हैं? स्मॉल इंटरफेरेंस एस आई आर एन ए और स्मॉल इंटरफेरेंस आरएनए, ठीक है। ये तैयार रखेगा। अब ये वाला इसका क्या है? हथियार है। किसका? इस टोबैको के प्लांट के सेल के अंदर। अब जैसे ही कोई meliodigyne incognita, meliodigyne incognita इसके अंदर एंटर करेगा, फिर क्या होगा? ये सारे जो छोटे छोटे आपके
सर डेसायर कहाँ से
आरएनए हैं ये एंटर कर जाएँगे। कौन? स्मॉल इंटरफेरेंस आरएनए एंटर कर जाएँगे। हाँ, क्या पूछ रहे थे?
वो डेसायर कहाँ से आया बोला आप?
डाइसर वो सेल के अंदर ही रहता है, इस सेल के अंदर ही रहता है, वो नॉर्मल प्रोटीन है जो इसके अंदर रहता है, ठीक है।
अच्छा।
क्लियर है? अब जैसे ही ये आए, अब देखो ये इसके अंदर क्या मैकेनिज्म होगा।
हाँ।
अब हम meliodigyne incognita को यहाँ मैग्नीफाई करते हैं और उसको स्टडी करते हैं। meliodigyne incognita को हम लोग स्टडी करेंगे अब यहाँ पे। ये देखिए, यहाँ पे आपने क्या किया, डीएनए लिया, ठीक, इसके अंदर डीएनए जो रहेगा उससे क्या बनेगा, एमआरएनए बनेगा। और इसका एमआरएनए कैसा रहेगा, सिंगल स्ट्रैंडेड रहेगा भाई, सिंगल स्ट्रैंडेड रहेगा, ठीक है। और इसके अंदर क्या आ गया है, एसआईआरएनए आ गए हैं। ये कौन है, एसआईआरएनए। ये कहां से आ गए हैं एसआईआरएनए, जो रूट के सेल में पहले से प्रेजेंट है। ये डबल स्ट्रैंडेड थे, ये डबल स्ट्रैंडेड थे, लेकिन एक प्रोटीन होता है, ठीक है, एक प्रोटीन होता है, वो प्रोटीन इसके साथ कंबाइन कर जाता है और एक कॉम्प्लेक्स बनाता है जिसका नाम है रिस्क, आर आई एस सी, यानी कि आरएनए इंड्यूस्ड साइलेंसिंग कॉम्प्लेक्स बनेगा, ठीक है। और इसके कारण क्या होगा,
सर ये सर ये फिर से समझाओ ना।
हाँ हाँ मैं समझा रहा हूं, आरएनए इंड्यूस्ड साइलेंसिंग कॉम्प्लेक्स बन जाएगा, ठीक है। कैसे बना, ये सारे प्रोटीन्स जो हैं इस meliodigyne incognita के अंदर, वो इससे जाके जुड़ जाएंगे, वो इससे जाके जुड़ जाएंगे और एक कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर देंगे, ठीक। अब ये कॉम्प्लेक्स का जब फॉर्मेशन हो जाएगा फिर क्या होगा, इस प्रोटीन के एक्शन के कारण ये सारे डबल स्ट्रैंडेड जो डीएनए है वो अब, सॉरी आरएनए है, वो अब सिंगल स्ट्रैंडेड हो जाएंगे। वो क्या हो जाएंगे, सिंगल स्ट्रैंडेड हो जाएंगे। और ये जो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए हो जाएंगे ये जाके इसके साथ ऐसे पेयरिंग कर लेंगे, ध्यान दो, ये जाके ऐसे पेयरिंग कर लेंगे, किसके साथ, इसके साथ ऐसे पेयरिंग कर लेंगे, ठीक है। अब ध्यान से समझना, एमआरएनए के साथ पेयरिंग कर लेंगे और जैसे ही एमआरएनए का पेयरिंग हो गया, ये एमआरएनए साइलेंस हो गया, ये एमआरएनए साइलेंस हो गया, रुक गया।
एमआरएनए।
अब ये कोई भी प्रोटीन ऐसा नहीं बनाएगा जिससे टोबैको खराब हो जाएगा, ये कोई ऐसा प्रोटीन ही नहीं बना पाएगा जिससे टोबैको खराब हो जाएगा। चलो एक बार फिर से इस चीज को हम लोग समझते हैं, क्या करते हैं, इस चीज को हम लोग एक बार समझते हैं, ठीक है, ध्यान देना। एक सेकंड, मैं आपके मैसेजेस को पढ़ नहीं पा रहा हूं यहाँ पे।
चलो इस चीज को थोड़ा और समझो। यहाँ पे टोबैको प्लांट के सेल में क्या हुआ, आपने डाल दिया डीएनए, किसका, meliodigyne incognita का डीएनए डाल दिया। जैसे ही meliodigyne incognita का डीएनए डाला, उससे क्या बना, डबल स्ट्रैंडेड आरएनए बना। और ये डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को डाइसर नाम का एंजाइम जो इसमें पहले से प्रेजेंट है वो कट कर देगा। क्या करेगा, वो कट कर देगा। और जैसे ही कट करेगा तो वो किसमें कन्वर्ट होगा, स्मॉल इंटरफेरेंस आरएनए। क्या बन जाएगा, स्मॉल इंटरफेरेंस आरएनए। और ये जो छोटा छोटा स्मॉल इंटरफेरेंस आरएनए है ये रहेगा। जैसे ही कोई meliodigyne incognita इसके अंदर प्रवेश करेंगे, अंदर जाएँगे, वैसे ही ये इसके अंदर एंटर कर जाएगा।
सर
हाँ बताओ
ये जो आरएनए है वो डबल स्टैंडर्ड कैसे बन गया?
क्या चीज, double stranded, double स्ट्रैंडेड कैसे है, क्योंकि डबल स्ट्रैंडेड बनाया ही गया है।
RNA double standard कैसे?
डबल स्ट्रैंड हमने वही जीन, वैसे ही जीन डाले हैं जिससे डबल स्ट्रैंडेड आरएनए प्रोड्यूस हो।
अच्छा ओके ओके।
आई बात समझ में? क्योंकि हमें इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए की जरूरत है।
हाँ।
अगर मान लो सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए प्रोड्यूस कर देते आप, तो आप खुद से डिजीज डाल देते। आई बात समझ में? ध्यान से समझो। आपको क्या करना है, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए आए ही नहीं इस सेल में, जिससे हमारे टोबैको का प्लांट खराब नहीं हो, इसीलिए उस आरएनए को आप साइलेंस कर रहे हो। और आप खुद से सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए डाल दोगे तो ये आप खुद से जीन डाल के बीमार कर रहे हो। आई बात समझ में? क्लियर हुआ ये चीज?
यस सर, हाँ हाँ सर।
हाँ, इसीलिए डबल स्ट्रैंडेड आरएनए प्रोड्यूस हो गया। और डबल स्ट्रैंडेड आरएनए तो एक्सप्रेस होता नहीं है, तो डबल स्ट्रैंडेड आरएनए यहाँ पे रहेगा। और जैसे ही meliodigyne incognita अंदर आएगा तो उसका डीएनए होगा, उस डीएनए से एमआरएनए बनेंगे जो सिंगल स्ट्रैंडेड होंगे। लेकिन उस सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए को साइलेंस कौन करेगा, ये एमआरएनए। लेकिन ये एमआरएनए तो डबल स्ट्रैंडेड था, तो वो सिंगल स्ट्रैंड में कैसे कन्वर्ट होगा? तो meliodigyne incognita के अंदर एक कॉम्प्लेक्स बनेगा जिसको कहते हैं रिस्क कॉम्प्लेक्स। ये क्या होगा, आरएनए इंड्यूस साइलेंसिंग कॉम्प्लेक्स बनेगा, जो कि इस डबल स्ट्रैंडेड आरएनए को सिंगल स्ट्रैंडेड में कन्वर्ट कर देगा। और ये सिंगल स्ट्रैंडेड जाके एमआरएनए जो meliodigyne incognita है उसे जाके साइलेंस कर देगा, और ये meliodigyne incognita अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाएगा और टोबैको का प्लांट बच जाएगा। क्लियर है?
ऑल्दो आपको इसके बारे में उतना जानने की जरूरत नहीं है क्योंकि आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया है, ना डाइसर के बारे में आपके एनसीईआरटी में दिया है। ये मैंने कॉन्सेप्ट को समझा दिया ताकि इसी कॉन्सेप्ट को आप जब एनसीईआरटी से पढ़ो तो उसके डेटा को याद रखो और कॉन्सेप्ट को समझ जाओ। अभी ये लेक्चर तो एंड हो जाएगा, लेकिन हम इसके बाद एक बार एनसीईआरटी को भी रीड करेंगे और पूरे कॉन्सेप्ट को बिल्कुल डिटेल में समझेंगे। मैं एक बार चैट देख लेता हूं क्योंकि कुछ लोग जो हैं अपने डाउट्स चैट में पूछ रहे हैं। हम्म, रिकॉर्डेड वीडियो मिलता है? नहीं, वो यूट्यूब पे अपलोड हो जाएगा। सर वो टॉक्सिक बैक्टीरिया को क्यों नहीं किल करता? जी okay, don't know. Yes fine, clear है यहां तक? कोई डाउट किसी को? कोई डाउट है?
No sir.
स्नेहल, वारोही, मैथिली, राज, हर्षिता।
No sir.
चलिए ठीक है, इस लेक्चर को यहाँ पे एंड करेंगे, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट को समझ गए और नेक्स्ट में जो लेक्चर रहेगा उसमें हम लोग एनसीईआरटी को रीड करेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट लेक्चर भी अभी ही होगा, मैं फिर से इसको ज्वाइन करना है, ठीक है। फिर से इसी लिंक को आपको ज्वाइन करना है क्योंकि वन मिनट में आपका ये हो जाएगा। Let me see the chat.